hello friend, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आपके अपने चैनल में आपका स्वागत है। आज इस video में मैं आपके साथ share करने वाली हूँ करवा चौथ पे कथा कब और कैसे सुननी चाहिए, कथा सुनते वक्त कौन कौन सी पूजा सामग्री चाहिए, क्या कलश हमें तभी भर के रख लेना चाहिए करवा, और कितने करवे लेने चाहिए करवा जो है करवा चौथ की कहानी सुनते वक्त, और करवा चौथ की कहानी सुनने का सही सही समय क्या होता है, पूरी जानकारी इस video में मैं आपके साथ आज share करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले तो हमें जो है चार बजे हम जो है साढ़े चार और चार के बीच में कहानी सुनते हैं, वो सही समय होता है एकदम कहानी सुनने का करवा चौथ की। और बहुत सारे लोग जो है पाँच बजे भी सुनते हैं, छः बजे भी सुनते हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। तो हम शाम को चार से चार साढ़े चार के बीच में कथा सुन लेते हैं करवा चौथ माता की। उसके बाद हम जो शाम को पूजा करते हैं, मतलब रात की पूजा, जैसे आठ से साढ़े आठ के बीच में पूजा होती है, जो भी हमें सही मुहूर्त लगता है हम उस मुहूर्त में शाम को पूजा करते हैं, रात को आठ से साढ़े आठ के बीच में। तो और दोपहर में जो है कथा सुन लेते हैं, चार बजे के आसपास दोपहर ही मानी जाती है। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले तो हमें एक चौकी लगा लेनी है चार बजे। चार बजे हम वहीं पे चौकी लगाएंगे जहाँ पे हमें शाम को रात को पूजा करनी है करवा चौथ माता की, कैलेंडर की, जो भी आप जैसे भी पूजा करते हैं चौकी हमें वहीं लगानी है जहाँ पे आपको जो है पूजा करनी है। तो वही चौकी जो है शाम को भी आपको जो है आप कर सकते हैं उसी चौकी पे पूजा। तो यहाँ पे मैंने चौकी लगा ली है, यहाँ मैंने उत्तर पूरब दिशा की और चौकी लगानी है। हमें हमारा मुख जो है उत्तर या पूरब की तरफ ही होना चाहिए पूजा करते वक्त। और जो है हमने यहाँ पे जो चार बजे की कथा सुनेंगे उसमें हमने यहाँ पे ले ली है एक गणेश जी की मूर्ति ले ली है, पीतल की मूर्ति, आप चाहे तो मिट्टी की भी ले सकते हैं या फिर फोटो भी ले सकते हैं गणेश जी की। तो इसमें सबसे ज़्यादा गणेश जी की ही जो है रखी जाती है, मतलब गणेश जो कथा सुनते हैं हम उसमें गणेश जी की ही मूर्ति काफ़ी होती है बस, और एक कैलेंडर, बाकी का आप शाम को तैयारी कर सकते हैं पूरी। तो यहाँ पे हमने गणेश पार्वती जी की एक सॉरी शंकर पार्वती की एक मूर्ति रख ली है और गणेश जी की अलग से मूर्ति रख ली है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, हमें अभी गौरी माता की फ़ोटो नहीं चाहिए, तस्वीर सॉरी मिट्टी वाली मूर्ति अभी नहीं चाहिए, वो हमें रात की पूजा के लिए चाहिए होती है। तो हमें चार बजे की कहानी जो हम सुनते हैं वो हम अकेले भी सुन सकते हैं या फिर किसी कन्या को लेकर सुन सकते हैं, किसी कुंवारी कन्या से सुन सकते हैं या फिर मंदिर में जाके किसी पंडित जी से भी सुन सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, और देखिए सबसे पहले तो हमें क्या क्या सामान चाहिए जो है हम चार बजे की कहानी सुनते हैं उसके लिए। तो हमें यहाँ पे मोली चाहिए, बतासे चाहिए, फूल चाहिए चढ़ाने के लिए गणेश जी को, और जो है रोली चाहिए और थोड़ा सा चंदन चाहिए भोले बाबा को तिलक करने के लिए, क्योंकि भोले बाबा को रोली का तिलक नहीं होता। और एक चाहिए दीपक। दीपक आप अभी के लिए लीजिए बस, बाकी थोड़ा सा घी डाल के जब तक आप कहानी सुने, कथा सुने, जब तक ही आपका दीपक जलना चाहिए। उसके बाद चाहे तो शांत हो सकता है। रात को आपको अलग से एक दीपक लेना है पूजा के लिए। तो यहाँ पे हमने अलग दीपक लिया है पीतल का। रात को जो है पीत आप जो है दीपक मिट्टी का भी ले सकते हैं और यहाँ पे हमें करवा जो है अभी भर के रख लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये तो हो गई पूजा सामग्री जो हमें पूजा के लिए जो अभी जो कथा सुनेंगे उसके लिए सामग्री चाहिए। सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है इसमें वो है चावल, क्योंकि चावलों को हाथ में लेके ही हम कथा सुनते हैं। चावल बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं इस वक्त, तो चावल आपको ज़रूर लेने हैं। तो ये सामान हमने ले लिया है पूजा का। बाकी दोपहर की चा, चार बजे की जो कथा होती है उसमें इतना ज़रूरी नहीं होता है, लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, पूरी थाली लेते हैं, जैसे कि पकवान वगैरह चार बजे ही बना लेते हैं और चार बजे पूजा की कथा सुनते समय ही सब कुछ रख लेते हैं और वो शाम को पूजा खाली करते हैं। बाकी जो है बायने वायने का सामान वो चार बजे ही निकाल लेते हैं। लेकिन जैसे हमारे यहाँ होती है मैं आपको वैसे बता रही हूँ। हमारे यहाँ जो है रात को ही पूजा होती है और जो है बायना वगैरह रात को ही निकाला जाता है, सुहाग की थाली वगैरह रात को ही निकाली जाती है। जब हम करवा चौथ माता की पूजा करते हैं उस वक्त निकाली जाती है। तो अभी हम सिर्फ गणेश जी के आगे कथा सुन रहे हैं अपनी करवा चौथ माता की, माता पार्वती। हमने जो है अभी से ही चार बजे ही हम जो है कैलेंडर लगा लेते हैं करवा चौथ माता का। ये मैं आपको सिर्फ करके दिखा रही हूँ, ये करवा चौथ की नहीं है, ये मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल के तौर पर करके दिखा रही हूँ। तो इसमें थोड़ा बहुत कमी भी रह जाए तो कोई वो नहीं है, क्योंकि मैं सिर्फ आपको करके दिखा रही हूँ। ये ये जो भी मेरे को सामान मिला इस वक्त मैंने ले लिया है आपको दिखाने के लिए, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट आ रहे थे इस चीज़ को लेके कि आप चार बजे की कथा को लेके पूरी एक वीडियो बनाइए। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमें चाहिए एक मिट्टी का करवा। तो मिट्टी के करवे को हम जो है अभी भर के रख लेंगे। अभी भर के रखना है हमको मिट्टी का करवा। जब भी हम कहानी सुने तो हम जो है कथा सुनते हैं तो मिट्टी का करवा हमको भर के रख लेना है। तो यहाँ पे हम मिट्टी का करवा भर लेंगे। मिट्टी का करवा जो है छेद वाला होना चाहिए, बिना छेद का करवा नहीं होना चाहिए। और आपको पूरा भरना है। यहाँ पे मैंने अभी आधा भरा है, आपको पूरा भरना है, यहाँ छेद तक भरना है, यहाँ तक मतलब गले तक भरना है और आपको एक कलावा बांध देना है इसको। तो यहाँ पे हमको करवा भर लेना है और करवे पे हमें जो है एक मोली बांधनी है। तो ये वाला करवा जो है हम रात के लिए ही भर के रख रहे हैं जिसकी हम पूजा करने वाले हैं। तो मैं एग्जाम्पल के तौर पे ही बता रही हूँ आपको कि ये मैं पूजा वाला करवा नहीं लिया है मैंने, ये मैंने जो पिछले साल वाला करवा मेरा पड़ा था वही मैंने ले लिया है, तो उसके लिए मैं आपको सिर्फ बता रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने करवा ले लिया है और इसको भर के, ये पानी का ही भरते हैं हम लोग, जो मिट्टी का करवा होता है इससे ही हम चांद को अर्घ देते हैं और इसी को हम बदलते हैं। हम जो सुहाग जो बदलते हैं इसी करवे से बदलते हैं, इसमें हम चावल वगैरह नहीं भरते। हम चावल के लिए मिट्टी का करवा लेते हैं, चीनी का करवा लेते हैं अनाज भरने के लिए, और हम अलग से करवा एक और लेते हैं माता गौरी के लिए, क्योंकि हम अकेले पूजा करते हैं। तो फ्रेंड इस वाले करवे को हम इस तरीके से बांध के रख देंगे और मतलब कलावा बांध के, और क्योंकि इसमें डिजाइन वगैरह बने हुए हैं तो अभी हमें कुछ भी बनाने की जरूरत नहीं है, खाली एक आप टीका लगा सकते हैं इसको तिलक, और इस तरीके से आप इस पे थोड़े से चावल रख लीजिए। अभी मैंने प्रॉपर तरीके से नहीं बता रही हूँ, इसमें आपको जो है ऊपर चावल रख के रखना है। अभी जो चार बजे की कथा सुनेंगे सिर्फ चावल रखने हैं आपको, और जो है यहाँ पे स्थापित कर देना है। बाकी आपको शाम को इसमें शाम को इस पे आपको जो है पूड़ी वगैरह आपको रखनी है। जब आप पूजा करने बैठेंगे शाम को तो आपको इसको, इसके ऊपर पूड़ी और मिठाई रखनी है, मतलब दो दो पूड़ियाँ और आपको मिठाई रखनी है इस वाले करवे के ऊपर, अपने करवे के ऊपर। अब ये वाला जो है हम कलश लेंगे, ये वाले कलश जो लेंगे हम जो है, आप तांबे का लोटा भी ले सकते हैं, पीतल का भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे तांबे का लोटा ले लिया है, ये बहुत पुराना लोटा है और इसको मैंने ले लिया है। यहाँ पे मैं इस वाले लोटे के साथ ही कथा सुनूंगी और इस लोटे की जो है उतनी ही अहमियत होती है जो मतलब अभी जो है हम इस वाले लोटे को सूरज को अर्घ दे देंगे। तो ये वाले लोटे पे भी हम इस तरीके से कलावा बांध लेंगे जिसको हम अभी लेके बैठेंगे, मतलब लेंगे। तो इस तरीके से मैं इस पे भी हम जो है कलावा बांध लेंगे। और यहाँ पे अब हम बनाएंगे स्वास्तिक, क्योंकि ये सिंपल सा है, स्वास्तिक हमें इस तरीके से बनाना है। तो अभी मैं बस ऐसे ही आपको करके दिखा रही हूँ। तो आपको स्वास्तिक बना लेना है, स्वास्तिक आपको पूरा बनाना है, आधा अधूरा नहीं बनाना है। सबसे पहले हमको दीपक जलाना है, तो दीपक ये जला लेना है हमको। दीपक जलाने के बाद फ्रेंड्स हमको जो है, तो यहाँ पे दीपक जब आप जलाओ, दीपक को यहाँ पे आपको रख देना है और इस पे थोड़े से चावल रखने के बाद आपको दीपक रख लेना है। दीपक पे आपको जो है मोली स्वरूप वस्त्र पहनाने हैं और यहाँ पे हमें गणेश जी को भी पहनाने हैं। तो जब हम कहा, कथा सुने शाम को तब हमें ये सब करना है और रात को दोबारा से करना है। जब हम रात को दोबारा पूजा करेंगे करवा चौथ की तब भी हमको करना है। तो हम ये सारे जो है इस तरीके से पहना देंगे। तो अभी हम कैलेंडर वगैरह को किसी को तिलक नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिर्फ मेनली हम गणेश जी की पूजा कर रहे हैं। तो यहाँ पे गणेश जी को हम तिलक लगा देंगे, सबसे पहले माता पार्वती को लगा देंगे, गणेश जी को लगा देंगे। यहाँ पे अपने तिलक को, यहाँ पे अपने जो है इसको जो हमने दी, दीपक लिया है उसको, बाकी हम जो है फिर चावल चढ़ा देंगे थोड़े से। इसके बाद हमें जो है फूल अर्पित करने हैं गणेश जी को। गणेश जी को फूल अर्पित कर देंगे हम और माता गौरी को और भगवान भोले को हम जो है कर देंगे फूल अर्पित। तो हम सबको एक एक करके फूल अर्पित कर देंगे। उसके बाद जो है हमें हाथ में थोड़े से चावल लेने हैं। तो हम जब पूजा करने बैठेंगे यहाँ पे बतासे भी आपको चढ़ा देने हैं, मीठे में मतलब कुछ भी आप फल फ्रूट्स वगैरह मिठाई वगैरह भी रख सकते हैं। यहाँ पे मैं बतासे दिखा रही हूँ आपको। और अब यहाँ पे हम थोड़े से चावल ले लेंगे हाथ में। तो ये चावल हमको आप तेरह दाने भी ले सकते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं, हम तो जो है अपने हिसाब से ले लेते हैं ज़्यादा से। और उसको जो है ज़्यादा से चावल लेने के बाद थोड़ा सा जो है जब कथा सुनते हैं इस लोटे में हल्के से चावल जो है डाल लेते हैं, जैसे कि चार पांच दाने या तेरह दाने डाल लेते हैं। उसके बाद हम ऐसे हाथ में ऐसे हाथों को रख के और कथा सुनते हैं, मतलब इस तरीके से हाथों को बांध के तो पहली कथा सुनते हैं गणेश जी की। जब गणेश जी की कथा हमारी पूरी हो जाती है उसके बाद हम सुनते हैं करवा की, माता करवा की कथा सुनते हैं। करवा की कथा सुनने के बाद जब दूसरी कथा होती है तो हम उसमें भी थोड़े से दोबारा से चावल डाल देते हैं इसमें। और उसके बाद हम इन चावलों को जब दोनों कथा सुन लेते हैं करवा चौथ की चार बजे की, उसके बाद हम जो है आरती नहीं करते। आरती हम रात को जब करवा चौथ की पूजा, जब करवा चौथ की पूजा करते हैं तब हम आरती करते हैं। तो इन चावलों को हमें जो है अपने हाथ में इस तरीके से रखने हैं। ये चावल जो है हमें इसका कुछ नहीं करना, लाल रंग की चुन्नी डालनी है कथा सुनते वक्त।
तो हमें इसको अपने
जब भी तो इन चावल को जो लास्ट में जो चावल बचेंगे उसमें हाथ में हमको उसको थाली में वापस नहीं डालने हैं। इन चावलों को हमको जो है अपने पल्लू में बांध के रख लेना है। तो इन पल्लू को चावल जो है हमें रात को खोलने हैं। जब हम चांद की पूजा करने जाएंगे तब हमको इसको चावलों को खोल के और प्लेट में डाल देना है और इन्हीं चावलों से चांद की और भगवान जो है करवा माता की पूजा करनी है हमें इन चावलों से। और जो चांद की पूजा होती है वो भी इन्हीं चावलों से करनी है। तो इन चावलों को तभी खोलना है हम, हमें जब चांद की पूजा करें, तरीके से जो है पूजा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए अभी मैं आपको जो है करवा बदल के भी दिखाऊंगी अगली वीडियो में। तो फ्रेंड्स
तो फ्रेंड्स ये वाला जो हमने लोटा लिया था जिसमें चावल के दाने डाले थे, कथा सुनते वक्त इसको हमें सूरज को अर्घ देना है। कथा सुनने के तुरंत बाद ही आप सूरज को अर्घ दे दें इससे। और जो मिट्टी का करवा है उसको हमें चांद को अर्घ देना है। इस वाले करवे को हमें शाम की पूजा करने के बाद चांद को अर्घ देना है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो इतनी ही। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक के लिए जय माता दी।